नमस्कार दोस्तों, आप सभी का स्वागत है। दोस्तों, जब एक ज्योतिष शास्त्र का विशेषज्ञ आपकी हथेली देखता है तो वो केवल बस रेखाएं ही नहीं देखता, बल्कि आपका पूरा हाथ, उंगलियां और अंगूठे की बनावट, नाखूनों की बनावट, हथेली का रंग रूप, इन सभी का निरीक्षण करता है और फिर आपको भविष्य बताता है। आज हम देखते हैं कि व्यक्ति का अंगूठा क्या कहता है। अंगूठे का ज्योतिष शास्त्र में अत्यंत महत्व है। अंगूठे से मनुष्य के चरित्र, स्वभाव, सोच तथा मनोविज्ञान का पता चलता है। सामुद्रिक शास्त्र में अंगूठे द्वारा भविष्य बताने के लिए बहुत सी बातों पर ध्यान दिया जाता है, जैसे कि अंगूठे का आकार, रंग, मोटाई, लंबाई, पोरों की बनावट, चिन्ह इत्यादि। और साथ ही अंगूठे की फ्लेक्सिबिलिटी यानी कि लचक से मनुष्य के स्वभाव और व्यक्तित्व का पता चलता है। साधारणतः अंगूठे में तीन पोर यानी खंड होते हैं। सबसे नीचे का खंड शुक्र ग्रह से जुड़ा हुआ होता है, इसीलिए यदि यह पुष्ट है तो शुक्र के गुणों को दर्शाता है, जैसे सौंदर्य, कलात्मकता, कामुकता, आकर्षक इत्यादि। यदि यह भाग पुष्ट नहीं है तो ऐसे व्यक्ति जीवन के प्रति अनासक्त और उदास प्रवृत्ति के होते हैं। बीच का पोर यदि बड़ा है तो आपको यह आपकी बुद्धिमत्ता, विचारशीलता और तर्क शक्ति को दर्शाता है। ऐसे व्यक्ति अच्छे कलाकार, साहित्यकार, वकील हो सकते हैं। तीसरा और सबसे ऊपर का पोर यदि बड़ा हो तो ऐसा व्यक्ति स्वाभिमानी और आत्मविश्वासी होता है। अंगूठे की लचक से भी व्यक्ति के संबंधित कई बातें पता चलती हैं। चारों उंगलियों से मुट्ठी को बंद करें और अंगूठे को सीधा खड़ा करके पीछे की ओर झुकाएं। हमें जो परिणाम मिलते हैं उसके अनुसार साधारणतः तीन तरह के अंगूठे होते हैं। पहले प्रकार में यदि अंगूठा बहुत कम झुकता है तो ऐसे अंगूठे को सीधा अंगूठा कहते हैं। जिसका अंगूठा सीधा होता है ऐसे लोग बहुत स्वाभिमानी, महत्वाकांक्षी और आत्मविश्वासी होते हैं, स्वच्छता प्रिय होते हैं, कुछ हद तक जिद्दी भी कहे जा सकते हैं। मान अपमान की भावना इनमें बहुत ज्यादा होती है। ये अपना अपमान बर्दाश्त नहीं कर सकते। छोटे होते हैं तब इनका जीवन बहुत संघर्षपूर्ण होता है, लेकिन ये लोग अपनी जिद और मेहनत से धीरे-धीरे आगे बढ़ ही जाते हैं और सफलता प्राप्त करते हैं। कभी किसी के आगे झुकना पसंद नहीं करते और ना ही किसी के नीचे काम करना इन्हें स्वीकार होता है। इसलिए इन लोगों के नेतृत्व का गुण पाया जाता है। चाहे कितनी भी बाधाएं हों, लेकिन अपना रास्ता ये खुद ही बनाते हैं। जैसा कि हमने देखा कि जब बीच का पोर बड़ा होता है तो ऐसे लोगों की विचार शक्ति बहुत अच्छी होती है, जिससे वे हर चीज तर्कपूर्ण ढंग से सोचते हैं और करते हैं। दूसरों की सलाह पर चलने के बजाय खुद की सोच और समझ पर ज्यादा विश्वास रखते हैं। ये लोग अपने मन की बातें मन में ही रखते हैं। व्यक्ति बुद्धिमान होने के साथ-साथ चिकित्सक प्रवृत्ति के भी होते हैं, यानी कि छोटी से छोटी बात की खाल निकालना इनके स्वभाव में होता है। ये लोग समय के साथ चलते हैं, हर नई बात सीखने की कोशिश करते हैं और हर नई चीज़ को अपनाते हैं, चाहे वो फैशन हो या कोई अन्य क्षेत्र। दूसरे प्रकार के अंगूठे की बात करें तो ऐसा अंगूठा ना तो पूरी तरह सीधा होता है और ना ही पूरी तरह से झुका हुआ होता है। ऐसे लोगों का स्वभाव बहुत संतुलित और संयमित होता है। ये कोमल दिल वाले होते हैं और साथ ही काफी समझदार, भरोसेमंद और जिम्मेदार माने जाते हैं। जहां पर भी जिम्मेदारी उठाने की बात होती है, ये हमेशा आगे रहते हैं। ये रिश्तों का महत्व समझते हैं, इसीलिए हमेशा बिगड़ी हुई बात को संभालने की कोशिश करते हैं और सबको साथ लेकर चलते हैं। ये बहुत मिलनसार स्वभाव के होते हैं, लेकिन बहुत ही कम लोगों के साथ अपने मन की बात शेयर कर पाते हैं। हर काम दिल से करते हैं और करियर की बात करें तो ये भी हर क्षेत्र वो चुनते हैं जिनमें उन्हें सफल होना है। ये लोग जो मिल जाए उसी में बहुत ही संतुष्ट रहते हैं, कभी भी उच्चाकांक्षा नहीं रखते, ज़्यादा लालच नहीं करते, इसीलिए कभी भी नुकसान का सामना इन्हें नहीं करना पड़ता। ये जो भी नया काम शुरू करते हैं तो उनके परिणामों का विश्लेषण भी करते हैं और नफा नुकसान हर चीज़ के लिए तैयार रहते हैं। तीसरे प्रकार के अंगूठे की बात करें तो ऐसा अंगूठा बहुत ज़्यादा झुका हुआ होता है। ऐसे लोग अपने अंगूठे की तरह ही होते हैं, यानी बहुत जल्दी झुक जाते हैं। ये लोग रिश्तों के प्रति समर्पित होते हैं, हर रिश्ता बड़े ही दिल से निभाते हैं। ये लोग अपने अंदर कुछ भी छुपा कर नहीं रखते, बहुत ही ज़्यादा भावुक और संवेदनशील होते हैं। हमेशा दूसरों की परवाह करते हैं और दूसरों के दुख को, दर्द को देखकर खुद भी दुखी हो जाते हैं। लेकिन इनका यही स्वभाव इनके लिए हमेशा नुकसान भी करता है। कई बार लोग इनके स्वभाव का फायदा भी उठाते हैं। हालांकि ये लोग बहुत भाग्यशाली होते हैं। ऐसे लोग उत्तम और अद्भुत कलाकार होते हैं। ये लोग जो भी काम करते हैं या जो भी करियर चुनते हैं, बहुत सोच समझ कर चुनते हैं और फिर केवल उसी निर्णय पर अडिग रहकर उसी में आगे बढ़ते हैं। आमतौर पर इन लोगों को गुस्सा कम आता है, ये स्वभाव से हंसमुख होते हैं। तो दोस्तों, ये थी हमारे अंगूठे की लचक के अनुसार हमारे व्यक्तित्व की पहचान। उम्मीद है कि आपको पसंद आई होगी। वीडियो को लाइक और शेयर ज़रूर करें, साथ ही चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें। धन्यवाद।